हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ऑनलाइन इस्टेडी पॉइंट दोस्तों इस वीडियो आपके लिए एक मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक नियुक्तियों से लेटेट करेंट अफेस लेकर आया हूँ देखिए दोषटारम जितने भी महत्पूर्ण नियुक्तियां हुई हैं सारे लेटेस्ट अपडेट है साथ ही काफी सारे एक्स्टा फैक्ट भी आपको बताऊंगा यह देखिए इस टॉपिक से हर एक्जाम में लबखक दो से तीन कोश्चन हंडेट पसंट पूछा जायागा चाहिए कोई भी गवर्ण एक्जाम के आप त्यारी कर रहे हैं आप इस व सब्सक्राइब कर सकते हैं अपने अने के इस वीडियो के डिस्किप्सन बॉक्स में देदे उस लिंक पर डायर्ग क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और आप चैनल पर पहली बार विजिट के चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें दोस्तों साथ में बेल आक़ान प्रेसा करें भारत का दोजबाहक थे रानी रामपाल ठीक रानी रामपाल देखिए आपको उतादिक महिला होकीडीप केप्टन है रानी रामपाल अठार में एसी आई खेलों के श्मापन समारों के लिए भारती दल का दोजबाहक इने चुना गया था ठीक है यही थी तो यह बहुत महत्म बढ़ाई है उसी वीडियो को शेयर कर दीजे ताकि और लोगों की मदत हो सके तो फटापर शेयर कर दीजे इंडियन बैंग एस्यूसियेशन यानि आई वीए का नया चेर्मेन कौन है तो इनके भी हाली में निक्ति हुए है तो यह बहुत इंपोर्टेंट है सुनील महता अगला कोशन है सितंबर 2018 को पाकिस्तान के तेरवे राष्ट पति गुरू में किसे चुना गया तो यह बहुत इंपोर्टेंट है इसका करेक्टर नसों यागा ऑप्संडी डाक्टर आरिफ हल्वी को आपको बता दिक पाकिस्तान तहरीके इंसाब पार्टी के संस्थापक स तेरवे राष्ट पति गुरू में चुनलिया गया है और अलभी मौजोद राष्ट पती मम्नून हुसैन की जगह लेंगे तो भी आपको याद रखने इन्हों मम्नून हुसैन की जगह लिया है ठीक है और इसके लाब बता देक पाकिसान के बरतवान प्राइम निस्टर कौ इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन भी नियामूर्ती रंजन गोगोई यह मोस्ट इंपोर्डेंट है आपके आगायम एक्जाम से हंडेट परसेंट पूछा जाएगा आपको उतादिक चार सितमर्द वठारा को भारत के मुक्हिन आधिश दीपक मिस्रा ने जो तो सुप्रीम कोट के वरिश नियाधिस रंजन गोगोई की नाम की सिपारिस की अब तो यह नियुक्ति भी मतलब हो चुके हैं तो बरतमान में यह रंजन गोगोई जी है इससे पहले दीपक मिस्रा थे आपको क्राम भी याद रखना है 46 में नंबर के ठीक है यह आपको जरूर पूर याद रखना है चलिए अगला कोशन है सितंबर 2018 को डवलू एचो दक्षिण पूर्व एसिया छेत्र के छेत्री निर्षक की रूमें फिर से किसे निर्वाचित किया गया है डाक्टर पूनम खेत्रपाल सिंग ऑप्सन सी करेक्ट है ठीक है तो यह बता दें कि सितंब सितंबर में पांस साल की दूसरी अबधी के लिए डाक्टर पूनम खेत्रपाल सिंग के छित्री निर्षक की रूमें फिर समती से निर्वाचित होने साथी दक्षिण पूर्व एसिया छेत्र में डवलू एचो के सर्वोच पत को वरकरार रखा है ठीक है अगला कोशन है सि पूर्वी वयद को राज्य के पुलिस प्रमुक के रूम में हटा दिये जाने के बाद जो है यह चार्ज दिया गया है ठीक है दिल वाद दिलवाकसिंग जमुकासिंट पूलिस के माने सक निव्ट किया गया है दोस्ते आप रेलवे गुरूप डीक आपके एक्जाम है तो नोट्स के लिए पीडियाफ नोट्स एल बुक पॉलिसर द्वारा तयार किये गया है उस बुक का लिंक आपको वीडियो को डिक्रिस्पन बॉक से दे दिया गया है तो उस लिंक पे क्लिक करके आप पीडियाफ मटेरियल परचेज कर सकते है मात 30 रुपए की ओ बुक है ठी अगला गोशन असम के पहले खेल राज दे रूट करूम में किस्या नामित किया जाने का फैसला किया है करएक्ट जा ओ सन भी हीमा डास को ठीक है देखिए असम죠 जो सिय में सरवादन सोने वाले भारती एथलीट हीमादास को राज जी के पहले खेल राजदूत क्रूम में आमित किया है और यह गोशना तब ही जो हीमादास आली में फ्रांस में एक्सीजबैंक का अगला MD और CEO किसे नुक्त किया गया है एक्सीजबैंक का नेक्स्ट MD और CEO नुक्त किया गया है अमिताब चोधरी को ठीक है आउपसन B लाइप का नया CEO कौन है तो यह बन गए है बीभा पड़ालकर ठीक हा ऑप्सट्टी HDFC का फुल फॉर्म क्या है Housing Development Finance Corporation Life Insurance ने बीभा पड़ालकर को कंपनी का नया CEO बनाया है इस से पहले अमताप चौधरी कंपनी के CEO थे चौधरी अब XeS Bank के CEO का पत समवालेंगे बीभा को तीन साल के लिए कंपनी का MD और CEO बनाया गया है ठीक है कोश्टन अगला है बर्तमान सारवे राष्टपती का नाम क्या है बर्तमान सारवे राष्टपती का नाम है अगला question देख लेते हैं परमाडु उर्जा आयोक के नयद्यक्ष कौन है very very important question 100% संभाव ने इसकी पूछे जाने के हर एक्जाम में के यन व्यास है नि कमलेश नीलकांत व्यास देखे प्रसित व्यास नि कमलेश नीलकांत व्यास परमाडु उर्जा विभाग और परमाडु उर्जा आयोक के देख रूम में चुने गया हैं ब्यास जोकी वर्तमान में बार क्यानी भावा परमाडु अनसंदान के निदेशा के इन्हें सेखर वसुगस्थान पर नियुक्त किया गया है ठीक है सेखर वसुगस्थान पर तो परमाडु उर्जाय को नय अध्यक्ष कौन बन गया है कमलेश नीलकांत प्यास बहुत महत्पूर है अगला कोशन है निमने में से कौन से कलाकार कौसल भारत मिशन को बढ़ावा देंगे इनका ब्रांडमेश्डर बनाया गया है इसके लिए इंडिया मिशन का तो यह आपको याद रखना है बहुत इंपोर्टेंट है बरुन धावन और अनुस्का सर्मा को ठीक है देखे बॉलिवोड इस्टार बरुन धावन और अभिनेत्री जो है अनुस्का सर्मा को मोधी जीन के देख्षतावाल इसके लिए इंडिया अभियान के ब्रांडमेश्डर करूँ में बनाये गये हैं यह लोग अभियान का प्रचार करेंगे ठीक है तो यह आपको याद रखना है ब्रांडमेश्डर से लेटेर कोश्चन नेक्स्ट है भारती स्पात प्राधिकरने ने सेल का नया धेक शुरू में किसे निउट किया गया है यह निउट किया गया अनिल कुमार चौधरी को ठीक है सेल का नया धेक शुरू में किसे निउट किया अनिल कुमार चौधरी को चलिए अगला कोशन देख लेते हैं अंधराबैंग का नया CEO कौन है अंधराबैंग का नया CEO बन गये है जे पैकरिस्मी Option B जे पैकरिस्मी अंधराबैंग के प्रवनेशक और नया CEO कुरूमे पदवार समाल लिया है जे पैकरिस्मी 1984 बता और PO प्रोविजिनरी आफिसर SBI से जुड़े थे ठीक है अगला कोश्चन दोस्तों निम्रिकित में से किसे फीफा प्लेयर आप दाइयर अवार्ड 2018 जीता है प्रोविजिनरी आप दाइयर आप दाइयर अवार्ड अपने नाम कर लिया है उनके शांदर प्रसंस से क्रोईशिया पहली वार वर्ल्ल कप के भाइनले पहुंचा था ठीक है लुका मेड्रिक अगला कोस्षां है 12.18 में माल दीव में हुए राष्टपती चुनाओ किसने जीता है रैइट इंसर इसका ओप्सन भी इबराहीम मुहमद सोली ने रिख लेते हैं दोस्तों नीम्रिकित नेताओं में से किसने 12.18 के लिए UN चैमियन ईथार थावार्ट पराप्त किया है यह नरेंद्र मोधी जी को मिला है आपको बतादिक पीम मोधी जी को अंतराश्टी सावर गड़ बंदन के नेतरित्व और दोहर वाइस तक भारत को एकल इस्तेमाल वाले प्लास्टिक समूत कराने के लेकर चैंपियेंस अबदा अर्दवार्ड से सम्मानित किया गया है ठीक ह कांद मिस्रा को देखे आपको उतादिक यूपी उत्रप्रदेस कैडर के आईपेस ऑफीसर है रजनी कांद मिस्रा के एंसरकार में सीमा सुरक्षाबाल का प्रवंग नियुक्त किया गया है और 984 बैच के आईपेस रजनी कांद फिलाससा सीमा बल में डीजी के पत पर तैन कंबर में ट्राइबस इंडिया का ब्राइन बेजर बनाया गया है और इजन जाती मामलों के मंतराले की पहले बता दे महीरी काम पांच बार की विश्व मुक्यवाजी प्रतियुक्ता की बिजयता रह चुकी है ठीक है तो बहुत इंपोर्टेंट है यह आपको याद रखना यह अपके एकजाम में जरूरूर रफूल होगे वीडियो अच्छे लिए तो लाइक करें वीडियो का इसा लगाए कमेंट करके बताए आपको ऍके पार नेक्स्रीव चाहिए आपको कमेंट बाक्स जरूरु लेखिए आपके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा आपके कर लें online sd point subscribe अपने Instagram से वहाँ पर मैं daily कुछ post करता हूं साथ ही Facebook page को like कर लें वहाँ पर भी मैं note share करता रहता हूं ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स टूडियों के साथ आपका दिन सूभ हो जै हिंद जै भारत